दे स्कूल फेट आज स्कूल मेले का दिन है पेपा को मेले में आना अच्छा लगता है ये हैं पेपा के दोस्त कैंडी कैट, सुजी शेप, डैनी डॉग, रिबेका रैबिट और पेड्रो पोनी हेलो दोस्तो मुझे स्कूल फेट अच्छा लगता है मुझे भी, तुम्हें क्या अच्छा लगता है, फेस पेंटिंग करना, गुबारे पसंद है, मुझे सबसे ज्यादा उचलने वाला कासल पसंद है, मुझे सब कुछ अच्छा लगता है, बहुत अच्छी पसंद है पैपा, फिर मिलेंगे पैपा, फिर मिलेंगे, जोर्ज, त तुमें सबसे अच्छा क्या लगता है गाइनासॉर यह ओ डिया मेले में कोई डाइनसौर्स नहीं है जोर्ज शायद हम एक डाइनसौर गुबारा ले सकते हैं आपको यकीन है उनके पास डाइनसौर गुबारे है डैटी पिग अहां जरूर होंगे ममी पिग क्या पहले मैं औ मुझे तुमारा चेह्रा अच्छा लगा सूझी क्या तुम पुषी कका फो मैं है पैप अपना चेहरा पेंड कराना हम जो सित फोलना है कि अपना अपना प्राइब कराना चाहती हो बिल्कुल है मैं टाइगर हूं जिय टुम क्या बनना चाहते हो एक डाइनसार अ उसके बजाए ऐक टाइगर कैसा रहेगा मैं अच्छा जवनाती हूं मैं टाइगर हूँ मैं भी टाइगर फूफ उफ नहीं बोलते तुम्हें कैसे पता क्योंकि टाइगर बड़ी बंलिया होते हैं और मैं बंलिय हूँ केंडी कहतों कहतों हम किसे बंको सब्सक्राइगर बहुत दिने दिने चलते हैं और फिर कुटे हैं टाइगर खुद को चाट कर साफ करते हैं पर जब टाइगर खुश होते हैं तब वो पर करते हैं पर हेलो बच्चों ओ यह क्या है तुम सब टाइगर्स हो और मैं उन्हें सिखा रही हूँ ठीक से टाइगर कैसे बनते हैं तुम चोटे टाइकर्स और क्या करना चाहते हो डाइनसार बिल्कुल ठीक हमें जॉज के लिए एक डाइनसार गुबारा ढूना है तुम सबको गुबारे दिलाते हैं हुरेए अलो मैडम गजेल हमें कुछ गुबारें चाहिए ज़रूर मेरे पास अलग तरह के बहुत से गुबारे हैं क्या मैं एलिफिंट का गुबारा ले सकती हूँ ये तुम्हारे लिए पैपा मुझे कांगारू चाहिए एक लायन वाला मुझे मंकी चाहिए एक पैरिट व ये मेरे पास डाइनसार का कोई गुबारा नहीं है पिед मत रोच मेरे पास एक आईडिया है क्या हम ये दो लंबे गुबारे ले सकते हैं सब लोग उसको दिखो एक वाट्टी पेला है क्या है है कि ये कांगारू है नहीं ये है डाइनासार बिल्कुल ठीक डाइनासार डाइडी पिग ने एक डाइनासार गुबारा बनाया डाइनासार अब वो उचलने वाला कासल पैपा को उचलने वाले कैसल में उचलना पसंद है सब को उचलने वाले कैसल पर उचलना पसंद है तब यह ठीक नहीं ममी और डाड़ी पिग ने अभी-अभी पेपा और जॉज के लिए नाश्ता बनाया है नाश्ता तयार है पेपा के चहरे पर लाल दाने निकलाए है मामी मुझे ठीक नहीं लग रहा मेरी प्यारी पेपा तुम बिमार लग रही हो चिंता मत करो मैं डॉक्टर ब्राउन बेर को बुलाता हूँ डॉक्टर ब्राउन बेर बोल रहा हूँ पेपा की तबे ठीक नहीं है उसके चहरे पर लाल दाने निकलाए है पेपा को आराम करने दो, मैं थोड़ी देर में वहां पर पहुचता हूँ पेपा को चेक करने डॉक्टर ब्राउन बेर आए है हेलो बेटा पेपा, कैसी तब्यत है तुम्हारी? मुझे ठीक नहीं लग रहा अपनी जबान जरा बाहर निकालो डरने की कोई जरूरत नहीं, पेपा को तो सर्फ रैशेज आए है मुझे दवाई की जरूरत है रैशेज जल्दी ठीक हो जाएंगे पर अगर तुम चाहती हो, तो मैं तुम्हे थोड़ी दवाई दे देता हूँ हाँ, दीजिये ना इसका स्वाद शाय अधे तुम्हें पसंद आए चलो अब मूझ खोलो यक, गंदी और कडवी बड़ी ही बहादुन लड़की हो तुम, तुमने दवाई बहुत अच्छे से ली पेपा को आराम करना चाहिए उसकी तबियत के बारे में में बाद में फोन करके पूछूंगा पेपा को लोग मिलने आ सकते हैं? हाँ, हाँ, ज़रूर आ सकते हैं ये रैशस फैलेंगी नहीं गुड बाई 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 डॉक्टर ब्राउन बेर मामी, क्या मैं उठ सकती हो? डॉक्टर ब्राउन बेर ने कहा है कि तुम्हें कुछ देर आराम करना है पेपा पर ये कितना बोरिंग है डॉक्टर ने ये भी कहा है कि तुम्हें मिलने लोग आ सकते हैं क्या सूजी शीप मुझसे मिलने आ सकती है? सूजी शीप पेपा की बेस्ट फ्रेंड है मैं उसकी मम्मी को फोन करती हूँ हेलो मिसस पेग पेपा सूजी से बात करना चाहती है हेलो सूजी हेलो पेपा, मेरी तबिया ठीक नहीं है मेरे जहरे पर रैश है डॉक्टर आये थे क्या हाँ, डॉक्टर ब्राउन बेर आये थे उन्होंने कहा मेरी तबिया ठीक नहीं है पर मैं बहुत बहादुर हूँ तो तुम सचमुझ बीमार हो हाँ, हाँ, मैं जूट नहीं बोल रही मुझे बिस्दर में ही रहना है डॉक्टर ब्राउन बेर ने मुझे एक बहुत ही गंदी और कड़ी दवाई दी थी मैं तुम्हें देखने आ रही हूँ मैं नर्स वाले कपड़े पहन कर आती हूँ सुजी शीप पेपा से मिलने आई है सुजी अपने नर्स वाले कपड़े पहने है टानी डॉग और रबेका राबिट भी साथना है हेलो पेपा हेलो तुम कैसी हो पेपा मेरी तब यह ठीक नहीं है सुजी मुझे बिस्तर पर लेटे रहना है तुम्हें ठीक करने के लिए हम क्या कर सकते हैं तुम मेरे लिए संत्रे का जूस ला सकती हो ठीक है लगता है कि पेपा को बड़ा मजा आ रहा है तैंक यू सूजी अभी कुछ ठीक लग रहा है थोड़ा सा डानी मेरी ममी से पूछो क्या मैं आइस क्रीम खा सकती हूँ और रिबेका क्या तुम बगीचे से मेरे लिए फूल ला सकती हो पेपा ठीक हुई यह नहीं यह देखने के लिए डॉक्टर ब्राउन बैर आए है अरे वह नर्स तो पहले से ही पहुच गई तो बताओ मरीज कैसा है मैं असली नर्स नहीं हूँ मैं तो पस ऐसी ही अच्छा जी तो क्या मैं उसे देख सकता हूँ हाँ प्लीज हरे वह रैशिस गायब हो गए हैं तुम तब बिलकुल ठीक हो गई क्या मैं थोड़ी भी बिमार नहीं हूँ अब कैसा लग रहा है मुझे लगता है और थोड़ी देर लेटे रहना चाहिए मुझे इस बॉल के साथ बगीचे में जाकर खेलना है कौन आएगा मेरे साथ में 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 भी अरे ये क्या तुम तो बिलकुल ठीक हो गई प्लेग्राउंड पेपा और जॉज अपने दोस्तों के साथ प्लेग्राउंड में है कैंडी काट और पेड्रो पोनी क्लामिंग फ्रेम पर है रोबेका राबिट सुजी शीप और डानी डॉग स्लाइट पर खेल रहे है पेपा जूले पर जूल रही है मामी मामी जूला चुलाओ ना तुम तयार हो हाँ मुझे बहुत उंचा जाना है और उपर मामी जूले पर जूलना है अब तुम्हारी बारी जूज कस कर पकड़ो मैं जूज को जुलाओंगी जूज को दीरे से जुलाना पेपा जी मामी कस कर पकड़ना जूज पेपा ने जूज को बहुत जोर से जुला जुलाया जोर्ज को ये बिल्कुल पसंद नहीं पैपा तुम्हें पता है जोर्ज को उचाए से डर लगता है सॉरी जोर्ज चलो वहां खेलते हैं हलो सुजी हलो डैनी हलो पैपा वी तुम सब गलत करे हो जूलने का सही तरीका ये है पीछे रहो एक दो चलो मेरी तरव देखो मैं पंची की तरह उड़ रही हूँ मैं फस गई हूँ पैपा टायर में फस गई है ये हसने वाली बात नहीं है हमें थोड़ी हसी तो आ रही है तुम्हें बाहर निकालना होगा पैपा के दोस्त उसे बाहर निकालने में मदद कर रहे हैं मा हुरेइ तैंक यू दोस्तो जोर्ज क्या तुम्हें क्लाइमिंग फ्रेम पर खेलना है क्लाम्बिंग फ्रेम बहुत उंची है जॉर्ज को उचाई से डर लगता है सॉरी जॉर्ज अच्छा चलो स्लाइड पर खेलते हैं पेपा को स्लाइड करना बहुत पसंद है सब को स्लाइड करना पसंद है मामी डारी मुझे देखिये एक दो चलो ये जॉर्ज को भी स्लाइड पर खेलना है तुम डरोगे तो नहीं न जॉर्ज ये थोड़ा उंचा है ठीक है मैं तुम्हें उपर चड़ा देता हूं ओफो ये भी जॉर्ज के लिए बहुत उंचा है टरो मत जॉर्ज मैं साथ में स्लाइड करता हूं डाड़ी आप इस स्लाइड के लिए बहुत बड़े हैं कुछ भी मत कहो पेपा मैं इतना भी बड़ा नहीं हूं चलो पीछे हटो एक दो तिर डाड़ी पिक फस गए इसमें हसने की क्या बात है डाड़ी आपको देखकर बहुत हसी आ रही है हां शायद थोड़ी हसी आ सकती है हां में आपको नीचे धकेलना होगा जोड़ी को डाड़ी की पेट पर उचल कर अच्छा लग रहा है जोड़ी को अब उचाएं से बिल्कुल डार नहीं लगता मेरी बर्दे पार्थी आज पेपा का बर्थ डे है और सुभा हो चुकी है आज मेरा बर्दे है जोड़ी उठो मेरा बर्दे है आज मेरी पार्थी है और डाड़ी जादू दिखाने वाले है जलड़ी चलो जोड़ ममी और डाड़ी को उठाते है ममी पिग और डाड़ी पिग अभी भी सो रहे हैं कितने बजे हैं बहुत देर हो गई है सुभा के पांच बजे हैं पूरा दिन खतम हो रहा है हो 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 चलो तुम्हारे बर्दे की तैयारी करते हैं यिपई ममी पिग डाड़ी पिग और जोर्च पेपा को उसका बर्थडे गिफ्ट देते हैं हापी बर्दे पैपा क्या है इस में गुडियक अड्रेस मैं आप सबको थैंक यू खुश रहो पैपा मुझे नहीं पता था ये टैडी एक लड़की टैडी है आपको नहीं पता टैडी लड़की है मुझे अपना नया ड्रेस पसंद है थैंक यू कोई बात नहीं टैड़ी, बस इसे खराब मत करना तुम्हें पता है आज क्या क्या होने वाला है हाँ, मेरे बद्ध पाठी में मेरे दोस्त आ रहे हैं और डैड़ी जादू दिखाने वाले है किसी को पता नहीं चलेगा कि वो जादूगर तुम्हारे डैड़ी है तुम सब को बताओगे के मैं अद्भुत जादूगर हूँ बुद्भाजाओ हाँ, अद्भुत जादूगर डैटी तो पूरे हफते से अपने जादू के खेल की प्राक्टिस कर रहे है मेरे दोस्ता आ गए यपी पैपा के दोस्ता आ गए कैंडी काट, सुजी शीप, डैडी डॉग, रबेका राबेज और पेड्रो पूनी हलो दोस्ता आ गए पैपा चलो बचो, पार्टी शुरू हो रही है तैडी पिग जादू का शो करने वाले है पैपा, याद है ना तुम्हें क्या कहना है मैं तुम्हारे सामने पेश करती हूँ, एक बहुती अद्भुत जादूगर जी डाडी, दोस्तों पेश करती हूँ, जादूगर डाडी ये रही मेरी पहली ट्रिक, अबराकाडाबरा वाव, ये तो टेरी है मेरे अगले जादू के लिए मुझे तुम मेंसे किसी की मदद चाहिए मुझे एक ही चाहिए प्यारी बच्चे, तुमने पहले हाथ उठाया चलो अब दर्शकों को अपना नाम बताओ सूजी शीप देखो सूजी, ये रहे तीन बॉल एक लाल, एक नीला और एक पीला ठीक है जब मैं पीछे मुड़ जाओंगा, तब तुम्हें मुझे बिना बताओ एक चुनना होगा ठीक है क्या तुमने एक चुन ली? हाँ अबरा का डाबरा तुमने चुनी, पीली नहीं आबरा का जाबरा नीली नहीं आबरा का जाबरा लाल हाँ सही जवाब हुर्टु जादुकर डैरी आपने तीनो रंग बता दिये श्ष्ष पैपपा इसी को बताना नहीं क्या एक और जादु देखना चाहो हाँ प्लीज अब अपनी आखे बंद करो देखना नहीं है अब जादुई शब्द बोलो अबरा का डाबरा अबरा का डाबरा अब अपनी आखे खोल दो हुर्य मेरा बर्दे केक मौमबतियां बुझाओ पैपा तब एक यू यह मेरा सबसे अच्छा बड़े था तो play group सिर् कौनिफ सेां यो पार जॉच प्लेगूप में जा रहे हैं ये जॉच का पहला तिन है जॉच क्या तुम Bay group में जाना अच्छा लग रहा है जा प्लेगूप ने बहुत चोटा है वो ठीक रहेगा पेपा और फिर तुम और और मिस्टर डाइनसौर वहां उसके साथ रहोगे लेकिन मैं बड़े बच्चों के साथ खिरना चाहती हूं ना कि जॉज और उसके डाइनसौर से ओडिया पैपा जॉज के साथ प्ले ग्रूप में जाना नहीं चाहती है हम पहुंच गए तैड़ी आपको यकीन है जोज बड़ा हो गया है वो ठीक रहेगा ठीक है यह आ सकता है बाई बाई मैडम गजेल प्लेगुट के बच्चों की देख भाल करती है यह मेरा चोटा भाई जोज हेलो जोज काश मेरा भी एक जोज जैसा चोटा भाई होता सच में हेलो मैं हूँ डानी डॉग क्या यह डाइनसौर है यह सिर्फ एक खिलोना डाइनसौर है डाइनसौर है शानदार है यह सच में टरावना है यह शानदार है जोज मेरा भाई है और वो कमार का है पैपा को उपने छोटे भाई जोज पर गर्व है चलो हम जोज को बताते हैं कि तस्वीरे कैसे बनती हैं जोज की पेंटिंग इतनी अच्छी नहीं है शायद तुम उनके मदद कर सकती हो हां मुझे बहुत अच्छी आती है मैं इसे दिखाऊंगी फूल कैसे पेंट करना है जोज आज मैं तुम्हें सिखाऊंगी फूल कैसे पेंट करते हैं पहले तुम एक बड़ा सर्कल पेंट करो नहीं जोज ये रंग सही नहीं है अब तुम फूल की पत्तियों को पेंट करो जोज ये सही शेप नहीं है अब तुम इसकी डंडी और पत्तियां पेंट करो परफेक्ट जोज तुमने बिल्कुल गलत बनाया है देखें तो तुमने क्या बनाया है मैंने फूल पेंट किया है ये बहुत अच्छा है पेपा और जोज ने पेंट किया अच्छा है एक डाइनसौर ये अच्छान दार जोज और पेपा की तस्वीरों को दीवार पर लगाना चाहिए पेपा तुम्हे अपने चोटे भाई पर गर्ब होना चाहिए हाँ मुझे है घर जाने का समय हो गया और बच्चों के ममी बाबा उन्हें लिदे आ गए है क्या जोज फिर से आ सकता है हाँ और एक अच्छी तस्वीर भी बना सकता है अगली बार तुम क्या पेंट करोगे जोज टाइनसौर गर्ली एक और डाइनसौर की तस्वीर शायद तुम हमें सिखा सकते हो कि डाइनसौर कैसे पेंट करते हैं शांदार हाँ शांदार हाँ शांदार हाँ बेस्ट फ्रेंड पैपा अपनी सबसे अच्छी सहेली सूजी शीप का इंतजार कर रही है सूजी शीप पैपा के साथ खेलने के लिए है पैपा को सूजी पसंद है सूजी को पैपा पसंद है वो पकी सहेली या है पैपा क्यों ने तुम और सूजी बेटरूमें जाकर खेलो ठीक है ममी, जोर्ज भी खेलना चाहता है, पैपा और सुजी को पैपा के बेड्रूम में खेलना अच्छा रखता है, और जोर्ज को भी, नहीं जोर्ज, ये खेल सिर्फ बड़ी लड़कियों के लिए है, जाओ और अपने खिलोनों से खेलो, पैपा और सुजी एक दूसरे के साथ खेलना चाहते हैं, मैं एक बहुत चोटी सी परियों के राज कुमारी हूँ, मैं अपनी जादू की छड़ी घुमाने वाली हूँ, और तुमें एक मिंड़क बना दूँगी, जोर्ज को अपने आप खेलना अच्छा नहीं लगता, जोर्ज भी खेलना चाहता है, नहीं जोर्ज, मैं सुजी के साथ खेल रही हूँ, तुम कहीं और जाकर खेलो, जोर्ज पैपा के साथ खेलना चाहता है, वो अकेला मैंसूस कर रहा है, जोर्ज मुझे मदद चाहिए, मैं चॉक्रेट चिप कुकीज बना रही हूँ, की मदद करना अच्छा लगता है लेकिन उसे पैपा के साथ खेलना ज्यादा अच्छा लगता है मैं एक नर्स बनना चाहती हूँ मैं डॉक्टर बनना चाहती हूँ लेकिन हमारा मरीज कौन बनेगा जोर्ज पैपा और सूजी को डॉक्टर डॉक्टर खेलना अच्छा लगता है और जोर्ज को भी पैपा जोर्ज की धड़कन सुनती है जोर्ज अब एक लंबी सांस अंदर लो और फिर खासो मुझे लगता है तुम्हारा दिल थोड़ा धीला है मैं उस पर एक प्लास्टर लगाती हूँ मुझे खेलो प्लीज सूजी जोर्ज का टेंपरेचर चेक करती है तुम्हें बहुत जादा बुखार है मेरे ख्याल से तुम्हें तीन साल तक आराम करना होगा डैडि बीक जोर्ज को देखनी आए है ओ नहीं क्या हुआ है जौर्ज को चिंता मत कीजे यह सिर्फफ खेल है जोर्ज हमारा मरीज बना है ओ समझा क्या हम ताकित करशसे मिल सकते हैं शिर्फ थोड़ी देर के लिए वरनस तक औरक्छ सकता कुटीज हाँ ये जॉज के लिए है ये उसकी दवाई है ताके ठीक हो जाए माफ करना डॉक्टर मेरी मदद कर सकती हो मेरा पेट दुख रहा है इसमें गुद्गुदी होती है मैं इसके गुडगुड सुन सकती हूँ मुझे लगता आपको भूक लगी है मुझे लगता है अच्छा होने के लिए मुझे बहुत सी को किस खानी चाहिए और मुझे भी और मुझे भी और मुझे भी और मुझे भी पेपा और जॉज अपना फेवरिट खाना खा रहे हैं नूडिन्स कितना शोर मचा रहे हूँ खतब हुआ अब हमें थोड़ी शांती मिलेगी यह क्या है यह दाथ है यह कहां से आया पेपा तुम्हें जाकर आइने में देखना चाहिए यह तो मेरा दाथ है यह कैसे गिर गया फिक्र मत करो पेपा यह दूद का दाथ है वो तो गिरते ही है नया दाथ आ जाएगा ना ममी हां जरूर आएगा पेपा इसका यह मतलब है कि आज टूद फैरी तुमसे मिलने आएगी तूद फैरी हां टूद फैरी अगर तुम अपन तो तूथ्फैरी आएगी तूथफैरी तूभ। तूथफैरी तूप्मारा दान्त लेकर जाएगी और उसकी जगा वो एक चपचमाता सिखका रखेगी जब मैं बड़ी होगी मैं टूथफैरी बनुıll होगी और जब तुम बड़े हो जाओगी तो तुम क्या बनोगे जोर्ज? टाइनसोर एक टाइनसोर? चल्डी करो जोर्ज, सोने का वक्त है, नहीं तो हम टूद फेरी को नहीं देख पाएंगे सोने से पहले पेपा और जोर्ज अपने दांट ब्रश करते हैं पेपा तुम क्या कर रही हो? मैं अपना दांट ब्रश कर रही हूँ ताकि टूद फेरी के लिए वाच्छ और साफ हो पेपा जल्द से जल्द सोना चाहती है पेपा अपना टूटा हुआ दांट तक्ये के नीचे रखती है टूद फेरी के लिए गुद नाइट पेपा और जॉच्छ गुद नाइट मॉमी गुद नाइट डाड़ी गुद नाइट प्यारे बच्छो जॉच्छ मैं तो सूँगी नही जलो हम दोनो पूरी राच जाकते हैं अटूद फेरी से मिलते हैं यह टूद फेरी कब आएगी तूद फेरी को आने में काफी देरी हो रही है कहां है वो टूद फेरी वो आवाज कैसी थी क्या वो टूद फेरी थे जॉच्छ क्या तुमने कुछ सुना ओ जोर्ज ओ यहावाव तो जोर्ज के खराटों की है वो इतना ठका हुआ था कि सो गया जोर्ज रात को बहुत देर तक जग नहीं सकता पर मैं जग सकती हूँ मैं जाकते रहूंगी और टूट फेरी को देखूंगी मैं नहीं सोने वाली हूँ आखिरकार टूट फेरी आ ही गई लेकिन पेपा सोन भी है हला पेपा क्या तुम्हेरे दाथ के बदले में तुम्हें ये सिका चाहिए कितना अच्छा और साफ दाथ है तेंक यू पेपा गुद नैट पेपा जोच अच्छाओ सुबा हो गई क्या मैं सोई नहीं थी क्या टूट फेरी आई थी नहीं आई चलो तक ये के नीचे देखते हैं देखो पेपा टूट फेरी आई थी और उसने तुम्हारे ले गोल्ड कोईन रखा हुदे तुम सो गई थी है ना हाँ शायद मैं थोड़ी देर के लिए सो गई थी लेकिन अगली बार में जगी रहोंगी और टूट फेरी से जरूर मिलोंगी पेपा अपनी पहली बैले की क्लास में जा रही है यह है माडम गजेल बैले की टीचर ओहो तो तुम हो चोटी पेपा मैं हूँ माडम गजेल हेलो माडम ओहो कितनी प्यारी हो तुम तुम्हारा इस बैले क्लास में तहे दिल से सुवागत है मैं तब हैं बार में लेने आऊँगी मजे से सीखो यह रहे पेपा के दोस्त कैंडी कैट, सुजी शीप, डानी डॉग, रबेका राबिट और पेड्रो पोनी आई है पेपा पिग जाओ पेपा अपनी दोस्तों से मिलो हेलो दोस्तो हेलो पेपा हम शुरू करेंगे डेमी पलिये से डेमी पलिये अब एक छोटा जंप पटी जित है नजाकत और सुन्दर्ता से पटी जित है नजाकत और सुन्दर्ता पटी जित है नजाकत और सुन्दर्ता पैले की क्लास बहुत मज़ेदार है अपनी हाथ उपर उठाओ एसा सोचो कि तुम्हें खूबसूरत हांस हो और तुम्हें क्या लगता है हंस कैसी आवाज करेगा नजाकत और सुन्दर्ता पैपा को नाचना बहुत पसंद है मामी मामी हम सबने हंसो की तरह डांस किया पैपा ने बहुत अच्छा किया मैंने बहुत नजाकत से और सुन्दर्ता से डांस किया शाबाश मैं आपको दिखाओ मैंने कैसे डांस किया पहले घर चलते हैं, फिर तुम डाड़ी पिक को और जॉज को और मुझे दिखाना बाइ बाइ पेपा और ममी पिक घर आ गए है डाड़ी जॉज, मैं आपको दिखाऊंगी बैले कैसे करते हैं क्या वो मुश्किल है? मेरे लिए तो बहुत आसान था, पर आपके लिए जॉज और ममी के लिए तो बहुत मुश्किल होगा पहले हमें चाहिए म्यूजिक गुट अब जॉज, डाड़ी और ममी आप वैसा कीजे जैसा मैं करती हूँ माड़ीम गजेल ने मज़िदार शब्द बोले पर असल में सिर्फ गुटनों को मोड़ना होता है और जॉब करना है पटी शित है डाड़ी आपको वो शब्द पता है क्योंकि ममी पिक और मैं बैले करते थे साफधानी से डाड़ी पेक हाँ हाँ हमें सबसे ज्यादा पसंद था पैजड़ था पैजड़ थे याद नहीं रहा पुद्ध डाड़ी पेक शायद हमें पेपा को ही बैले करते देखना चाहिए हाँ मैं उसमें सबसे अची हूँ मैं खुपसूरत हांस हूँ दादा पेक की बोट दादा पेक पेपा और जॉज दिन भर नदी पर घूमने जा रहे हैं तुम्हारा स्वागत है प्यारे बच्चों पेपा जॉज चलो लाइफ जैकेट्स पहन लो दादा पेक की बोट पर पेपा और जॉज को लाइफ जैकेट्स पहनने ही पड़ते हैं पता है बच्चों इस बोट का कैप्टेन मैं हूँ आई-ाई कैप्टेन जब कैप्टेन दादा तुम सब को कुछ करने के लिए कहते हैं तो तुम्हें वो करना चाहिए बेवकूफी चोड़ कर कैप्टन दादा कोई बेवकूफी वाली बात नहीं करते है बेलकुल नहीं, कैप्टन दादा जोर्ज जंडा लहरा आओ पेपा, बेल बजाओ आय-ाय, कैप्टन डादी पिग, वील सम्हा लो आय-ाय, कैप्टन चलो, चलते हैं तेज चलो शायद आपको थोड़ा दीरे चलाना चाहिए तुमने सही कहा, दादी पिग, मुझे अपना सारा पेट्रोल खातम नहीं करना है दादा पिग, तेज चलिए ना अच्छा लग रहा था जाएंगे बेटा, जाएंगे, हम बाद में तेज जाएंगे देखिए, एक और बोट, यह है दादा डॉग, वो डानी को दिन भर नदी पर घुमाने लेकर आएंगे कैसे हो डानी और दादा डॉग, कैसे हो डादा पिग, हलो डानी, हलो पेपा दादा डॉग, दादा पिग के बेस्ट व्रेंड है मुझे यकिन नहीं हो रहा है कि तुम्हारी बोट आभी भी तेर रही है, दादा डॉग वो तो तुम्हारी जितनी ही पुरानी है ये पुरानी बोर्ट तुम्हारी जंग लगी बाल्ते से ज्यादा तेज चलती है दादा पिग ओ अच्छा तो चलो समुद्री डॉग रेस लगा कर देखते हैं हारने के लिए तयार हो जाओ पाने पिग आप दोनों छोटे बच्चों की तरह बरताव कर रहे हैं दादा डॉग ने मुझे पानी पिग कहा आपने पहले उने समुद्री डॉग का दादा आपको सौरी बोलना चाहिए अगर उसने पहले सौरी बोला तो बोलूगा दादा, अपने दोस दादा पिग को सौरी बोलिये, वो आपके बेस्ट फ्रेंड है ना? नहीं, वो पानी पिग है, और मेरी बोट उसकी बोट से ज्यादा तेज है अच्छा तो ठीक है समुदरी डॉग, अगले बिज तक रेस लगाते हैं तो चलो, तीन तक गिनते हैं एक, दो, तीन तुमने बहुत जल्दी शुरू किया मुझे पकड़के दिखाओ पाने बेग्ड समुदरी डॉग बस इतना ही तेज भगा सकते हो तुम मुझे नहीं पपेर सकते है जीत गया ओ, ये क्या दादा पिक की बोट का पेट्रोल खत्म हो गया बहुत होशियारी की, कैप्टन दादा शाद मैंने कुछ ज़्यादा ही तेज चला दी हम वापस घर के से जाएंगे वो देखिए, दादा डॉग दादा डॉग हमें खीच कर वापस ले जाएंगे नहीं मुझे उस समुद्री डॉग स अपनी बोट को नहीं खचवाना मैंने उस पानी पिक को खीचने के लिए पूछा भी नहीं क्या आप दुनों कभी बड़े होंगे दादा पिक, अब दादा डॉग को सौरी बोलिये मुझे माफ करना कि मैंने तुम्हें समुद्री डॉग कहा दादा, दादा पिक को सौरी बोलिये न मुझे माफ कर दो मैंने तुम्हें पानी पिक कहा बहुत अच्छे. दादा डॉग, क्या आप हमें खीच कर घर तक ली जाएंगे? और ये करने में मुझे बहुत ही खुशी होगी, मैडम. इसे पकड़ो, कैप्चन. आल राइट, स्किपपॉ. दादा डॉग दादा पिक के बेस्ट फ्रेंट है. दादा डॉग दादा पिक की बोट को खीच कर घर ले जा रही है. सबसे मज़ेदार बात तो ये है कि मैं रेस चीट गया. दादा पिक? शहरारती दादा पिक. पेपा, बेल बजाओ. आयाय, कैप्टेन. स्कूल का नाटक पेपा की लास एक नाटक करने वाली है. लिटल राइडिग हुड. सभी बच्चों ने एक नाटक में भाग लिया है. उन्हे घर में प्राक्टिस करनी हो. पेपा होगी लिटल रेड राइडिग हुड. ममी पिग ने पेपा को तायार किया है, और डाडी पिक पेपा की प्रैक्टिस में मदद कर रहे हैं तो बताओ पेपा, तुम्हें क्या बोलना है? मैं हूँ लिचिल रेड राइडिंग हूँ बहुत अच्छे, उसके बाद मैं अपनी दादी से मिलने जा रही हूँ मैं दादी से मिलने जा रही हूँ शाबश पेपा डाणी डॉग बनेगा बड़ा भेडिया दादा डॉग और ममी डॉग प्रैक्टिस में उसकी मदद कर रहे हैं मैं हूँ बड़ा भेडिया बोलने के बाद हसना नहीं, डाणी तुम्हें डराव ना लगना चाहिए देखो मैं कैसे करता हूँ बुक्ष बहुत डरावना था पेड्रो पोनी शिकारी बनने वाला है वो पेपा को उस भेडिये से बचाएगा मैं एक शिकारी हूँ और पेड्रो थोड़ा शरमीला है तुम कहना मैं तुम्हें भगा देने वाला हूँ बड़े बेरिये मैं तुम्हें बखा दूंगा बुरे बेडिये शाबाज, पेड्रो रिबेका रैबिट दादी बनने वाली है मैं क्या बोलू, मम्मी? देखते हैं, नातक के शुरुवात में बड़ा बुरा बेडिया तुम्हें अलमारी में बन कर देगा नातक के अंत में तुम्हें शिकारी बचा लेगा और तुम कहोगी थैंक यू कहो थैंक यू थैंक यू बहुत अच्छे, रिबेका स्कूल में नातक देखने सभी आए हैं आप सभी का स्वागत है हम पेश कर रहे हैं दे लिटल रेज राइडिंग होड तो पहले मिलते हैं हमारे कलाकारों से प्लीज, प्लीज, कलाकारों की फोटो लीना मना है ऐसा मत कीजिए और अब शिरू करते हैं हमारा नाटा दाधी घर पर है बर यह मैमान कान है मैं हू बडा बुरा भेडिया क्या बाद है दानी अहो, आगे क्या बोलना है यह दानी भूल गया दाधी आप अल्मारी में चले जाओ अल्मारी में जाओ बड़ा बुरा भेडिया दादी बनने की नकल कर रहा है मैं हूँ लिटिल रेड राइडिंग होड मैं दादी से मिलने जा रही हूँ शावाश पेपा टादी आपको फोटो नहीं कीचने चाहिए ओहो, सारी पेपा, जारी रखो मैं अपने दादी से मिलने जा रही हूँ तुम मेरे दादी के तर नहीं दिख रही हो तुमारे आखे कितनी बड़ी है तुमारे दाच कितने बड़े है तुम मेरे दादी नहीं हो तुम एक बड़े बुरे भेडिये हो बचाओ कोई बचाओ, बचाओ पर देखो, यहां कौन आया है, यह है शिकारी पेद्रो बचाओ, कोई, बचाओ बिल्कुल सही वक्त पर, शिकारी पेद्रो पेद्रो थोड़ा शरमीला है पेद्रो, क्या तुम चाहते हो कि मैं तुमारे साथ चलूँ? हाँ, प्लीज तुम बहुत ही सराती बेरिये हो मैंने आपको बचा लिया दाजी थैंक यू शाबाज, शाबाज बहुत अच्छे पेद्रो, तुमने बहुत अच्छा किया तुम बिल्कुल मेरे ही इतने अच्छे थे थैंक शाबाज, शाबाज शाबाज दूप के लिए और पेपा और चॉज अपनी साई के ले चला रहे हैं कितना बढ़िया पम्किन है डाडी पे डाडी पे को अपने पम्किन पर नाज है मुझे बस पम्किन ही उखाने आते हैं शाइद इसलिए मुझे पम्किन पाई से प्यार है चल्डी आओ जोर्ज जैनी, सूजी, रिबेका पेपा और उसके दोस्त डैनी डाग, सूजी शीप और रिबेका रैबिट अपनी अपनी साईकले जला रहे हैं और जोर्ज अपनी ट्राइसीकल चला रहा है यह कितना धीरे चलाता है चलो डैडी पिक के पम्किन की तरफ रेस लगाएं अगर हम डैडी के पम्किन की तरफ रेस लगाएं तो हमें ध्यान रखेना होगा कि उससे टक्रान आ जाए अगर पम्किन टूट गया तो डैडी बहुत नाराज हो जाएंगे चिंता मत करो पेपा, रेस करो पैपा और उसके दोस्ट डाडी पिक के पंपकिन की तरफ फेस लगा रहे हैं मेरे पंपकिन का ध्यान रखना पैपा ध्यान से डाडी का पंपकिन सॉरी डाडी देखो जोज को वो कितने धीरे चला रहा है जोज अभी तक बच्चों की साइकल चलाता है तुम्हारी भी तो बच्चों की साइकल है पैपा इसमें भी बैलनसर लगे हैं मैं बिना बैलनसर के चला सकती हूँ मैं भी मैं भी चलो फिर से पहाडी पर चढ़े तुम आओगी पैपा नहीं मैं यही पर रहूंगी बाइ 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 पैपा चाहती है कि उसकी साइकल में बैलेंसर ना लगे हो डाड़ी मुझे अपने साइकल में बैलेंसर नहीं चाहिए तुम बिना बैलेंसर के चला पाओगी हाँ ठीक है पैपा इसे निकाल देते हैं डाड़ी फिक पैपा की साइकल में से बैलेंसर निकाल रहे हैं क्या तु तुम सच में बिना बालंसर के चला पाऊगी? हाँ मुझे नहीं लगता तुम चला पाऊगी मैं चला सकती हूँ, हाँ, हाँ इसमें हसने जैसा, क्या है? बिना बैलंसर के साइकल चलाना आसान नहीं होता मैं तुम्हारी मदद करूँ पेपा हाँ डारी प्लीज ठीक है ready study go छोड़ना मत डारी दब्राव मत मैं पकड़े हुए हूँ काफी अच्छा चला रही हो पैपा छोड़ना मत डारी बस पैडल चलाती रहो पैपा बिना बैलेंसर के साइकल अपने आप चला रही है डारी आपने मुझे छोड़ दिया तुम कितनी देर से अपने आप चला रही हो सच में तुम सच मुझ बहुत अच्छा चलाती हो सच में ओ मैं चला सकती हूँ I देखो मुझे, मैं साइकल ठीक साच चला सकती हूँ टैनी, सूजी, रिबेक्का, देखो, मैं बिना बैलंसर के साइकल चला सकती हूँ देखो मुझे तो दैरी के पंकिन की तरफ रेस लगाएंगे पेपा, मेरे पंकिन का ध्यान रखना मजीद जाओंगे पेपा नहीं देख रही के वो कहां जा रही है ओ जिया, पेपा ने तो डैडी पेख के पंकिन की चटनी बना दी सौरी मैंने आपका पंकिन तोट दिया डैडी पंकिन की चिंता मत करो ज़रूरी ये है कि तुम ठीक ठाक हो आगे से ध्यान रखना की किस तरफ जा रही हो प्रामस डैडी जरूर रखूंगे गूड हाँ तो जब पंकिन टोटी गया है तो क्यों नहीं इसकी पंकिन पाई बना ली जाए मज़े पसंद है पंकिन पाई और क्योंकि डैडी पिक का पंकिन इतना बड़ा है इसलिए सब के लिए काफी पंकिन पाई होगी पुरे! ये! वाँ! पेपा और जॉर्ज के यहाँ फैंसी ड्रेस पाटी है उन्होंने अपने सभी दोस्तों को बुलाया है पेपा ने परियों की राजकमारी की ड्रेस पहनी है और जॉर्ज ने डाइनसौर की ड्रेस पहनी है डाइनसौर ये हैं पेपा के दोस्त यानि क्याट, सुजी शीव, डाइनी टॉग, रबेका राबिट और पेडरो पोनिंग सूजी ने नर्स की ड्रेस पहनी है हेलो सूजी हेलो मिस्टर पेग मुझे खुशी है कि नर्स आ गई क्या तुम अभी अस्पताल से आई हो मैं असली नर्स नहीं हूँ मैं तो फ्रेंशी टेस वाली नर्स हूँ बहुत अच्छे अरे वा यह कौन आए है मैं हूँ पाइरेट मुझसे सब डरो मैं जादुगर्नी हूँ मैं तुम्हे मेंडग बना सकती हूँ नए मैं एक जोकर हो बहुत अच्छे हुम क्या बनी हो रिपेकर रबिट मैं काजर हूँ बढ़ी हा अंदर आ जाओ एक फेरी प्रिंसिस और डाइनोसर तुम सब से मिलने के लिए रुके हैं कैसे हो दोस्तो हेलो पेपा हेलो सुजी मैं हूँ राजकुमारी पेपा तुम्हे मुझसे जुग कर बात करनी चाहिए हेलो राजकुमारी मैं हूँ नर्स सुजी मुझसे खोल कर कहिए आँ नए मैं हूँ जोकर कुछ मज़ेतार करो रिबेका तुम गाजर की ड्रेस में क्यो हो मुझे गाजर पसंद है डाइनिसौर पापरी तरावना डाइनिसौर पेपा आईने मैं खुद को खुशी से देख रही है पीवार पर टंगे हुए आईने बताओ सबसे सुन्दर कौन है तुम हो पेपा हेलो पेपा हेलो मैं परियो की राजकुमारी हूँ और मैं जादूगर्नी मेरे पास एक जादूई छड़ी है मेरे पास भी जादूई छड़ी है मैं तुम्हें मेंडग बना सकती हूँ और मैं भी तुम्हें मेंडग बना सकती हूँ ताइनिस्यो जादू है जाज तो खुद को देख कर ही डर गया ओफो जाज देखो आईने में तुम ही हो बच्चों अब ये तैय करना है कि सबसे अच्छा फैंसी ड्रिस किसने पहना है अब जज कौन बनेगा मैं ने यह पीपा की पाटी है, तो जज भी उसे बनना चाहिएह जग हूँ, मैं जग हूँ डादइ, जग क्या होता है जज तेय करेगा सबसे अचा ड्रेस किसका है अरह वह पैपा ये तेय करेगी किसकी ड्रेस अच्छी है Suzy, क्या मैं तुम्हारा ड्रेस देख सकती हूँ? मैं नर्स Suzy हूँ, मैं लोगों को ठीक करती हूँ शाबाश नर्स Suzy, अब डैनी? मैं हूँ पारेट, मुझसे सब डरो अब कैंडी? मैं जादुगर्नी हूँ, मैं तुम्हें मेंडग बना सकती हूँ मैं परियों की राजकुमारी और मैं तुम्हें मेंडग बना सकती हूँ बच्चो बच्चो सारी मामी अब कौन? मैं जोकर हूँ कितना मसेदार है और रिबेका? मैं गाजर हूँ अरे वाह और मेरा चोटा भाई जोज टरावना डाइनसौर बनाए सबके ज्रेस बहुत अच्छे अब तुम बताओ विजेता कौन है? अरे हाँ और विजेता है पेपा पेपा तुम खुद को नहीं चुन सकती तुम जज हो नहीं कर सकती तुम ही कोई और विजेता चुनना होगा ठीक है गाजर जीती वाह थांक यू पेपा को फैंसी ड्रस पार्टी बहुत पसंद है सभी को फैंसी ड्रस पार्टी बहुत पसंद है प्पार्टी जज़ तुम झाल कर दो